स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज की हमारी कहानी है रमन की, जो तीन साल तक लगातार हाई स्कूल में फेल होता रहा और उसे सबक सिखाने के लिए, उसे लाइन पर लाने के लिए उसकी आंटी ने उसे किस तरह से रमन से राम्या में बदला। तो आज कहानी को बीच में मिस मत करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए चलते हैं आज की कहानी पर। आज सुबह से ही रमन बहुत परेशान था क्योंकि उसकी आंटी ने जो उसे धमकी दी थी आज वो सच में सच हो रही थी। और और आंटी ने जो धमकी दी थी कि अगर उसके नियम, जो भी नियम उसकी आंटी ने बनाए हैं घर के, अगर वो पालन नहीं करता है तो उसकी पॉकेट मनी बिल्कुल बंद कर दी जाएगी, उसे बिजनेस में से, फैमिली बिजनेस से रिमूव कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, क्योंकि लगातार तीसरी बार हाई स्कूल की अंतिम परीक्षा में इतनी बुरी तरह से फेल हुआ था। आज सुबह जब रमन उठा तो उसके शरीर पर कपड़े नहीं थे, वो बिस्तर पर बिल्कुल न्यूड नंगा लेटा हुआ था। एक घर की नौकरानी उसके लिए कॉफ़ी लेकर गई और जैसे सब कुछ नॉर्मल हो इस तरह से बिहेव कर रही थी। रमन को बहुत शर्म महसूस हुई, उसने अपने शरीर को चादर से ढक लिया, लेकिन नौकरानी उसे देखकर, उसकी इस हालत को देख करके ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और फिर बोली कि सर ज़्यादा नाटक मत करो, चलो फटाफट तैयार हो जाओ क्योंकि तुम्हारी आंटी तुम्हारा इंस्पेक्शन करने के लिए आने ही वाली हैं थोड़ी देर में। ये शायद बचपन से लेकर आज तक ये पहली बार था जब से वो जवान हुआ था, उसने होश संभाला था कि किस उसे किसी ने पहली बार उसे इस तरह से नग्न हालत में देखा था। इसके बाद नौकरानी बोली, अच्छा चलो अब ये लोशन लो, अपने पूरे शरीर पर लगाओ और फटाफट से तैयार नहा लो। नहा कर आने के बाद उसे एक गुलाबी रंग की ब्रा और पैंटी की एक जोड़ी उसे दी। फिर उसने एक बक्सा खोला और उसमें से एक गुलाबी रंग की पारदर्शी डिजाइनर साड़ी और एक रेडीमेड इंडिगो और, और सोने का ब्लाउज था। तभी उसे एहसास हुआ कि उसकी आंटी कितनी बड़ी बिजनेसमैन है। कामिनी आंटी बिजनेस में बहुत ही सफल थी, बहुत ही फेमस बिजनेसमैन थी। बचपन में जब रमन छोटा था तो कामिनी अंक जो अंकल थे वो बचपन में भाग गए थे क्योंकि उनके डोमिनेशन डोमिनेट नेचर की वजह से, और उनका feminine कैरेक्टर पूरे ऑफिस में प्रचलित था, बहुत ज़्यादा फेमस था। ऑलमोस्ट सारे एम्प्लॉयज़ उनसे डरते थे, उनकी हर बात को बिना चूके तुरंत करके देते थे। कामिनी ने रमन को साड़ी पहनाई, उसके लंबे बालों को का विग लगाया, उसका मेकअप किया, अंत में उनके दोनों हाथों को चूड़ियों से भर दिया, दोनों हाथों की उंगलियों में अंगूठियाँ पहनाई, कान में छल्ले पहनाए, इयरिंग्स पहनाई, नाक में नोज पिन पहनाया और एक नेटी चट्टी पायल इत्यादि सभी सामान जो भी सभी ज्वेलरी से उसे पूरी तरह से रेडी करा, जैसे कि वो कोई मॉडल हो। उसके बाद कामनी आंटी बोले, इन इस तरह से मुंह बनाकर मत रहो, इंटरव्यू के लिए तैयार हो जाओ, अभी थोड़ी देर में तुम्हारे चाचा और उनका मैनेजर यहाँ पर तुम्हें अपने नए टेक्सटाइल शोरूम के सेल्स गर्ल के लिए इंटरव्यू के लिए लेने आ रहे हैं। अगर तुम उनके साथ काम करोगे, उनके साथ पूरा सपोर्ट करोगे और अच्छा व्यवहार करोगे तभी मैं तुम्हें अपनी प्रॉपर्टी का हिस्सा बनाऊंगी, अदरवाइज़ तुम ये सब कुछ भूल जाओ।
राम्या एक शब्द भी नहीं बोल पा रहा था, वो बस नज़रें झुका कर बैठा था। पूरे घर की सभी नौकरानियाँ बार बार उसके आसपास काम करती, उसे देखकर हंसती और जैसे उसे इस तरह से बिहेव करती जैसे कि वो कोई इंसान ना हो करके कोई मॉडल हो या कोई पुतला हो या जिसे शोपीस में रखा गया हो जैसे देखने के लिए। थोड़ी देर में उसे दो पैरों के दो कदमों की आवाज़ सुनाई दी। उसे समझ में आ गया था कि उसके अंकल और उसका मैनेजर आ गए हैं। लेकिन राम्या, रमेश जो है बिल्कुल भी शर्म से अपनी नज़रें उठा नहीं पा रहा था। वो नज़रें झुकाकर बैठा रहा। थोड़ी देर में दो लोग उसके बिल्कुल नज़दीक आ गए और तो एक हाथ जिस नेल पॉलिश से रंगा हुआ उसने रमेश की ठोड़ी से उसके सर से उठाया आवाज़ और उससे बोला, कैसे हो रमेश? रमेश को थोड़ी सी आवाज़ जानी पहचानी लगी, बट उसके अंकल जैसी। लेकिन जब उसने ऊपर देखा तो उसके अंकल खुद साड़ी पहने हुए, नेल पॉलिश लगाए हुए, बिल्कुल मेकअप करके रेडी करके तैयार थे और वो बिल्कुल अलग ही लुक में नज़र आ रहे थे। और रमेश को कुछ समझ नहीं आया कि ये क्या हो रहा है, लेकिन ये उसके लिए एक सरप्राइजिंग था और उसके अंकल भी उसकी इस कन्फ्यूजन को, इस सरप्राइज़ को समझ गए थे कि वो क्या सोच रहा होगा और उससे बस इतना ही बोले कि शर्माओ मत, चलो फटाफट गाड़ी में बैठ जाओ, मैं तुम्हें इसके आगे की पूरी कहानी कार में समझाता हूँ। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी कहानी, इसका अगला पार्ट हम ज़रूर से लाएंगे। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को साथ शेयर कीजिए और कम से कम वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए।
हमारे वीडियोस काल्पनिक हैं और मनोरंजन के लिए, इसमें लॉजिक्स को ढूंढकर अपना समय बर्बाद ना करें। हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें और लाइक, शेयर और कमेंट करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।